Welcome back to Jago Dunya. मैं हूं फारूक हसन और अब सेगमेंट है जी हमारा मर्ज की नब्ज़ तक, और आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मोहम्मद आरिफ तारड़ साहब। ये हेड ऑफ ईएनटी डिपार्टमेंट हैं, ear nose throat department, the Children's Hospital Lahore. और आज हम बात करेंगे treatment of deaf and dumb children in Pakistan. जो आ, सुन नहीं सकते जो बच्चे, आ, उनके हवाले से हम बात करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद।
वालेकुम सलाम, thank you so much.
कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं?
जी अल्लाह का शुक्र है, thank you.
Doctor साहब, सुनना I think ये एक बेसिक रिक्वायरमेंट हर ह्यूमन बीइंग की होती है। आ, जब एक बच्चा इस दुनिया में आता है तो वो बोल नहीं सकता, उसे कोई ज़बान नहीं आती। I think the only way he can or she can communicate is probably by crying, रोने के ज़रिए या फिर बेचैनी का इजहार के ज़रिए। आप किस तरह से अंदाज़ा करते हैं कि इस बच्चे के या इस बच्ची का सुनने की जो है ताकत, कुव्वत गोयाई जिसे कहते हैं, वो सही है? How do you ascertain that?
Yeah thank you very much, आपने मुझे यहाँ आने की और आपसे ये बात शेयर करने का मौका दिया।
जी सर।
बड़ा अहम क्वेश्चन है सुनना और बोलना। इसके थ्रू ही लर्निंग होती है। जब बच्चा पैदा होता है उससे ऑनवर्ड्स जो बच्चे नहीं सुन सकते वो बोल नहीं सकते और दुनिया से वो कट ऑफ रहते हैं। तो इसलिए ये पहलू बहुत अहम है कि इसको हाईलाइट किया जाए। और हमारे मुल्क में तो सूबे में भी मुल्क में भी लाखों की तादाद में लोग हैं, तादाद उनकी मिलियंस में चली जाती है। इनको फिर स्पेशल चिल्ड्रन कह के लोग एक तरफ कर देते हैं और यूँ वो सोसाइटी से कट ऑफ हो जाते हैं।
जी।
बहुत सारे इनमें से बच्चे ऐसे होते हैं, if not all of them, तो मेजॉरिटी उनमें से ऐसी होती है जो अदरवाइज़ बिल्कुल ठीक होते हैं, ज़हनी तौर पे ज़हनी तौर पे ठीक हैं, देखना ठीक है, चलना फिरना, खाना पीना सारी, अगर उन वो सुन सकें, उसके थ्रू सुनने के थ्रू जो बोलना डेवलप होता है वो अगर हो जाए तो वो बेहतरीन सिटीज़न साबित हो सकते हैं।
ओके, बाकी सेंसेस उनकी सारी सही होती हैं, बोल भी सही तरह सकते हैं अगर उनको आवाज़ आती है, सुन सकते हैं और सीख सकें। जी, ठीक,
और क्या मालूम उनमें से कितने बड़े बड़े साइंसदान बन सकते हों।
सही।
तो इसमें बड़े अरसा से ख्वाहिश थी कि हमारे मुल्क में भी कुछ ऐसा ट्रीटमेंट उनका हो जो बाकी दुनिया में शुरू हुआ हुआ था, यहाँ नहीं हो पा रहा था। तो बेसिक क्वेश्चन कि वो बच्चे जो सुनते नहीं हैं उनको हम शुरू में पता हमें कैसे चलेगा कि वो सुनते नहीं हैं, उसके लिए स्क्रीनिंग टेस्ट हैं।
जी। ओके।
तो वो स्क्रीनिंग टेस्ट करके हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बच्चा सुनता है कि नहीं सुनता।
सही।
उसके अलावा सिंपल कुछ मेजर्स होती हैं, जैसे हमारे बुज़ुर्ग दादियाँ नानियाँ ख़ासकर उनको कुछ अंदाज़ा होता है इस चीज़ का, कि बच्चा जब शुरू में कोई चीज़ बर्तन गिरे या ऊंचा बोले या किसी तरह का कोई शोर उसके एनवायरनमेंट में, उसके इर्द गिर्द में हो, तो वो किसी न किसी तरह रिएक्ट करता है।
जी। तो रिएक्ट करता है,
उसकी रिफ्लेक्स होती है कि बॉडी हिलाता है या थोड़ी देर के बाद, कुछ दिनों के बाद वो आंखें आंखें इधर उधर करता है, रोएगा, कुछ ना कुछ उसकी बॉडी लैंग्वेज आती है उसमें कि अगर शोर ऊंचा हो तो वो करता है ऐसा।
देखेगा उस तरफ, रोएगा, ठीक। मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगा कि जो बच्चे पैदाइशी तौर पे डेफ होते हैं उनका कोई इलाज हो सकता है?
वो बच्चे जो सुन नहीं पाते उनका नंबर वन तो डायग्नोज कर लेना, जल्दी कर लेना।
जी
नंबर टू, इसका इलाज मौजूद है, मौजूद है जी हाँ।
मौजूद है। अच्छा।
पहले कुछ सालों तक यहाँ नहीं था, लेकिन अब कुछ डेढ़ दो साल से अल्लाह का शुक्र है कि हमने इसका इलाज शुरू किया चिल्ड्रन हॉस्पिटल में।
हम्म
उस ऑपरेशन है, कॉकलियर इम्प्लांट उसको कहते हैं, वो काफ़ी बड़ा ऑपरेशन है और वो इम्प्लांट इटसेल्फ बाहर से मंगवाना पड़ता है और काफ़ी महंगा है, काफ़ी महंगा ये ये खासा महंगा है।
अच्छा, तो ये काफ़ी महंगा किस्म का ऑपरेशन है, आम आदमी के अफोर्ड से बाहर है।
मैं बताता हूँ, उसकी जो कीमत है वो लाखों में है जो इम्प्लांट मंगवाया जाता है, और प्राइवेटली जो लोग कर रहे हैं वो कोई 25 लाख के लगभग उसका ख़र्चा ले रहे हैं।
ठीक। अच्छा,
और जो इम्प्लांट है पर परहैप्स उसकी कीमत जो इटसेल्फ है वो भी कोई बीस इक्कीस से लेके चौबीस हज़ार डॉलर्स अमेरिकन डॉलर्स तक उसकी इम्प्लांट की कीमत है।
ओके, यानी बीस एक लाख का तो यही हो गया।
यही हो गया।
ठीक,
तो ये ख़र्चा उस पर ज़रूर है, लेकिन अगर उसकी इन्वेस्टिगेशन सारी बच्चे की कर ली जाए, उसकी फिजिबिलिटी ऑपरेशन के लिए जो तैयारी होती है, कई स्टेप्स होते हैं उसमें तैयारी के, ऑपरेशन की फैसिलिटीज़ देखना, ऑपरेशन के इक्विपमेंट की देखना, बच्चे के जो अंदर के स्ट्रक्चर्स हैं सारी वो सारी देखना, क्लिनिकली उसका करना, कई इन्वेस्टिगेशंस होती हैं, वो सारी हो जाएँ और बच्चा अगर उसमें सर्जरी की कोई कॉन्ट्रा इंडिकेशन नहीं है जिसमें कि ऑपरेशन करने से बच्चे को नुकसान हो सकता हो, वो ना हो, तो ऑपरेशन करें तो अल्लाह करता है कि बच्चे सुन लेते हैं।
सही। तो ये इम्प्लांट जो आप कह रहे हैं डॉक्टर साहब, ये क्या एक मसनूई हियरिंग एड होती है जो आप बच्चे के कान में फिट कर देते हैं? क्या इज इट समथिंग आर्टिफिशियल?
जी, इससे मिलती जुलती ही चीज़ है कि दो हिस्से हैं इसके, एक इंटरनल पार्ट कहलाता है और एक एक्सटर्नल पार्ट होता है।
ठीक।
जो इंटरनल पार्ट है वो कान के पीछे बहुत ये काफ़ी बड़ा एरिया खोल के ऑपरेट करके फिर मैस्टॉइड एरिया होता है, फिर उसका मिडल ईयर आता है, फिर उसका इनर ईयर।
तो इससे बच्चे की डेवलपमेंट जो है बाकी वो इफेक्ट तो नहीं होती?
नहीं, अल्लाह का शुक्र है वो नहीं होती इसमें।
नहीं होती।
ओके।
डॉक्टर साहब ये बताइए कि ये तो हम पैदाइशी उसकी बात कर रहे हैं मर्ज़ की, मुझे ये बताएं कि ये कोई ऐसी वजूहात भी हो सकती हैं कि ये आ, मतलब लेटर एज में या इवन पैदाइश के बाद ये आ, जो इफेक्ट है, डिफेक्ट है बल्कि, ये आप में इंसान में आ जाए?
जी, ये बड़ा अच्छा आपने सवाल किया कि हमारे माशरे में भी लाइक अदर सोसाइटीज़ ये कॉमन मसला है कि कई सारी इसकी वजूहात ऐसी हैं जो बाद में होती हैं, बीमारियां भी, और ऐसे कुछ फैक्टर्स हैं जिनको हम बेहतर मैनेज करें तो हम उससे बच भी सकते हैं।
ओके
ये होता है, कई ऐसी चीज़ें मैं उनका जिक्र करता हूँ और उनमें से कुछ प्रिवेंटेबल भी हैं जिनसे बचा जा सकता है, और अगर हो ही जाए तो फिर उसका इलाज भी किया जा सकता है।
जी जी।
ये कॉकलियर इम्प्लांट उन बच्चों का भी इलाज है जिनका हियरिंग लॉस या डेफनेस पैदा होने के बाद किसी और बीमारी की वजह से लगी। मसलन पैदा होने के वक्त अगर बच्चा ठीक था, पैदा होने के बाद उसको यरकान हो गया, जॉन्डिस जिसको कहते हैं।
ओके।
अब इसकी एक वैरायटी कर्निक्टरस कहलाती है कि बहुत ज़्यादा वो जो कलर्स हैं जिस्म के, वो पीला जैसे बच्चा हो जाता है, वो अगर बहुत ज़्यादा हो जाए कर्निक्टरस, वो डेंजरस लाइन में भी चला जाता है कि वो
जी जी। तो आपकी डायरेक्ट ये ऑरल सेंस को अफेक्ट करता है।
वो हियरिंग को अफेक्ट करता है। दफ़ा
बस आखिर में छोटा सा वो जो मैंने आपसे पूछा था, क्या बच्चों की एंटीबायोटिक होती है?
जी बिल्कुल, ऐसा है कि जब बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, अगर एंटीबायोटिक्स ना दें तो बच्चे की सीरियस कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं।
ठीक है,
तो इस वजह से बच्चों को भी एंटीबायोटिक उस वक्त जब ज़रूरत हो ज़रूर देने चाहिए, लाइफ सेविंग के लिए, फंक्शन की सेविंग के लिए।
ठीक। अलहदा होती हैं उनकी, स्पेशल होती हैं या आम?
लेकिन नहीं, डोजेज एडजस्ट करना पड़ती हैं।
डोज एडजस्ट करना पड़ता है।
जी हाँ,
डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। टाइम हमारे पास थोड़ा सा लाइव प्रोग्राम है, लेकिन बहुत मज़ा आया और आपने बहुत सिंपल अंदाज में जो है व्यूअर्स को you know discuss किए ये डिजीज़ भी। बहुत शुक्रिया, इंशाअल्लाह ताला आपसे फिर मुलाकात होगी and we'll we'll discuss further issues.
बहुत मेहरबानी जी, thank you so much.
जी ख़वातीन हज़रात, अब हम चलेंगे अपने अगले सेगमेंट की तरफ, one of our most popular segments Qutubnama, और Bilal Qutab जो हैं उसमें मौजूद होंगे। छोटी सी ब्रेक के बाद उनसे मुलाकात करते हैं। स्टे ट्यून्ड टू JAGODUNYA.